तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल के फ़ोन Dialer में आप अपना खुद का photo kaise लगाइएगा। लाइक यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं हम दो फ़ोन लेके आए हुए हैं। अब दोस्तों सबसे पहले हम इस फ़ोन का Phone Dialer यहाँ पे ओपन करते हैं। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं इस फ़ोन का जो हम Phone Dialer ओपन किए हैं ना, तो इस फ़ोन का जो Phone Dialer ओपन हुआ ना वो बिल्कुल साधारण Phone Dialer ओपन हुआ है, बिल्कुल नॉर्मल Phone Dialer ओपन हुआ है। वही दोस्तों हम इस हाथ में जो फ़ोन है, यहाँ पे जो फ़ोन है ना, इस फ़ोन का हम Phone Dialer यहाँ पे हम ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस Phone Dialer के अंदर में ना हम एक लड़की का photo सेट किए हुए हैं, जो कि यहाँ पे ना देखने में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है, काफ़ी ज़्यादा आकर्षक लगता है। कोई भी व्यक्ति एक बार देखें तो बिल्कुल चौंक जाएगा। और दोस्तों ये चीज़ ना आप बिना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड किए अपने मोबाइल में सिर्फ अपने Phone Dialer के सेटिंग की मदद से कर सकते हैं। लाइक मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ, अगर हम यहाँ पे contact में जाते हैं तो contact में कोई photo नहीं है। वही दोस्तों हम इस फ़ोन की अगर बात करें तो इस फ़ोन के हम contact में जाते हैं तो आप देख सकते हैं इस contact list में भी photo सेट है, रिसेंट में भी photo सेट है, सभी जगह नहीं यहाँ पे photo सेट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप भी अपने Phone Dialer के अंदर में photo सेट करना चाहते हैं ना, तो आपको क्या करना होगा, जो अभी आप वीडियो को देख रहे हैं उस वीडियो को दबा के लाइक करना होगा। अब चलेगा मैं आपको बताता हूं कि आप भी अपने Phone Dialer के अंदर में आप अपना खुद का photo इस तरह से kaise सेट कीजिएगा। तो देखिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और प्ले स्टोर से ना दोस्तों आपको एक ऐप को अपडेट कर लेना होगा, ठीक है। जिस अब जिस यानी ऐप का नाम है डिजाइनर टूल्स, ठीक है। ये ऐप ना आपको फ़ोन में पहले से इंस्टॉल होगा, तो आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इस ऐप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, सिंपली इस ऐप को ओपन करना है और इसी ऐप के अंदर मैंने आपको जो photo Phone Dialer के अंदर में लगाना चाहते हैं वो photo यहाँ पे लगा देना है। जैसे कि ऐप को ओपन करना है, नीचे में तीन ऑप्शन आएगा, मोकअप ओवरले वाले ऑप्शन पे जाना है, देन इसको सिर्फ ऑन करना है और यहाँ पे आप अपने फ़ोन के गैलरी में से जिसका photo लगाइएगा वो photo यहाँ पे रहेगा, ऑन कीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों आप देखिए यहाँ पे अपना Phone Dialer को ओपन कीजिए और ये देखिए Phone Dialer के अंदर में सेम टू सेम photo लग चुका है। अगर यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे हम यहाँ पे हम चले जाए रिसेंट में contact में, कहीं भी आप चले जाइए ये photo आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे photo बिल्कुल यहाँ पे लग चुका है Phone Dialer के अंदर में। तो अगर आप भी इस तरह से अपने Phone Dialer के अंदर में यहाँ पे photo लगाना चाहते हैं और अपने दोस्त लोगों को चौंकाना चाहते हैं ना दोस्तों, तो आपको इस ये ट्रिक ना आपको लगाना ही होगा अपने फ़ोन के Phone Dialer के अंदर में।